हेलो फ्रेंट्स, कुट मार्निंग, वेलकम इंग जडी आइस एकडमी, जडी आइस एकडमी आप सबी फ्रेंट्स का वेलकम है और आप लोग अपने पसंदीदा प्लेटफॉर्म पर प्रजेंट हैं जहां पर डेली आपको दहिंदू एडिटॉरियल और न्यू जिनालसिस का बहतरीन प्रेटफॉर्म पूरा का पूरा मिलता है, कॉश्चन्स, प्रॉब्लम साल्विंग और इसके अलामा इन्सियारिटी की सारे सब्जेक्ट्स, कमपटिशन्स के जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, सब एक ही मंच पर प्रजेंट है, तो आप लोग, मैं आई होप, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग, जो भी हम लोग कोश्चन्स देते हैं, या मैं कोश्चन्स देता हूँ, एनल्सिस का उसको सॉल्व करते होंगे और देखते होंगे, पूरे तरीके से अंडरिस्टेंडिंग आप डिवलप करते होंगे, तो फ्रेंड्स, आज जो है, तो पूछा जाता है और उसके लिए हमने एक अलग से दिन रखा है जो संडे होता है वहाँ पर तो कोई डिटोईया लाता नहीं इसलिए संडे के दिन जो है हम साइंस का एनालसिश करते हैं तो फ्रेंड्स कल जो एक खबर थी COVID-19 को ले करके थी जैसा आप सभी को पता है कि COVID-19 जो है किस तरीके से पूरा का पूरा बैस्विक हलचल मचाया टरटाइल किया पूरे तरीके से पूरे बिस्व को भयावा यस्तिति में डाल दिया और भयावा यस्तिति में न डाला बलकि भयावा कारे करके गया और पूरी की पूरी एकॉनमी, सोसल, जस्टिस और जो असमानता गरीबी ये सब बेतहासा रूप से ब्रिद्ध हुए तो 2019 का इफेक्ट था COVID-19 को ले करके बहुत-बहुत स्ट्रांग था और उसका जो प्रभाव है वो दीर खकाल तक चल रहा है की वो COVID-19 आने के पहले की जो इस्तिती थी अब कुछ जो देश हैं धीरे धीरे उस दिसा में बढ़ रहा हैं इसी बात को लेकर के डबलू यच्चो ने एक नई घोसड़ा की और जो नया एनाउंसमेंट किया है नया एनाउंस किया है वो क्या है हम लोग देखेंगे अभी ह हुआ कि डबलू यच्चो ने फ्राइडों को जो है COVID-19 को लेकर के कहा कि यह जो COVID-19 था अब यह पूरे बिस्व में लंबा जो इमर्जंसी होता है पूरे बिस्व में जो इमर्जंसी की स्थिती है बैस्वी का पातकाल की स्थिती है वो अब COVID-19 को लेकर के नहीं है उन्हों जाते इसने जो है पूरा का पूरा एक अल्प कालीन जो लागडाउन होता है आकलपनी जो लागडाउन होता है वो लागडाउन इसने लगाया और एकॉनमी की जो इस्तिती होती है उसको डाउन किया एकॉनमी जो बल्ट रही थी उसको पूरी तरीके से इंड किया और फिर इ इसी के चलते तो इसने अपने जाते जाते एक मार्क छोड़ गया एक सिंबल छोड़ गया पूरे बिसु के आपातकाल की इस्थती को ले करके और उन्होंने अपनी घोषडा में ये भी बताया कि डबलू यच्चो जो है ये क्लियर किया कि कोविट 19 के तीन साल बात कोरोना व अंतर राजिटी जो है वो त्रासिदी थी और उसने प्रस्ताव किया गया गया को कोरोना को ही जो कोड़ा होता है पेनैडेमिक इस्थति होती है उसको ले करके उसने प्रस्ताविट किया और पूरे बिस्स में जो है एक तरीके की भינies ततिकी पैदा हुई और वो भρείावा इस्थिति संदेह की थी कि लोग हाथ न मिला पाएं, लोग जो है एक दूसरे से मिल न सकें, गले न मिल सकें और जो बाते हूँ वो फिंगर के तरीके पे हो अंगुली के इसारे पर वो बात कही जाए तो इस बात को लेकर के डबलू यच्चो ने क्लीर किया कि अंतरराच्ट जो त्रासिदी थी उसने बहुत ही संदेहास पदिस्तितें कर दी थी पूरत जो बिस्व है एक तरीके से त्रासिदी की चपेट में आ गया था लोग मिलना छोड़ दिये थे लोग आपस में जो हाथ तक नहीं मिला सकते थे और बात जो होती थी वो अंगुलियों के इसारे प खत्म हो गया ओपर वे लेकिन जो पैना डेन्टिमिक था वो अभी खत्म नहीं हुआै है और उन्होंने तोलह मीः स्क्राइब और वेस्ट अजिया को लेकर के गोप्र टूरeton पर यह कि में आ घरकशा में द्लेंत की यह जो इस्थितिक पैनाडेमिक की कोरोना वाइरस की लेकर के ये साउथ हीस्ट एसिया और वेस्ट एसिया में ये असपस्ट रूप से देखे जा सकते हैं हाली में अभी डबलू येच्चो ने कहा कि वहाँ पर थाउजन्ट पीपल जो हजारों लोग जो है इस वाइरस से प्रतिसपता हमर रहे हैं और मिलियन लोग जो है वो दुरबलता का सिकार हो रहे हैं उस पर जो है लांग टर्म इफेक्ट आ रहा है और लोग भैभीत हो रहे हैं तो अभी कोरोना वाइरस का जो फेजेज है वो खत्म हो गया है लेकिन अभी कोरोना वाइरस नहीं पूरी तरीके से खत्म हुआ है और इसके बाद इन्होंने कोविट-19 को लेकर के ये भी कहा कि मैं ग्रेट फोप के साथ यानि कि एक बड़े उम्मीद के साथ या घोश बैस्विक स्वास्थ खत्रे के रूप में कोविट-19 है अभी और ये अभी खत्म नहीं हुआ है डबलू एच्चो के जो डारेक्टर थे जनरल डारेक्टर थे टेडर्स अधानन वो जो है ये बात कहते हैं कि अभी ये जो कोविट-19 है अभी ये ग्लोबल अभी ये तो मान 19 जो है बैस्विक समदाय के रूप में खत्म हो गया अभी ये सी बात नहीं है अभी ये मौजूद है और ये इसकी जो मौजूदगी है उन्होंने कहा इसकी मौजूदगी को लेकर के जो इसके नए वैरियंट आ रहे हैं उस पर हम जो है अपने विसेसग्यों को बुलाएं ये हमारी पूरी दुनिया को जोखिम में डाल देगा अगर इसका कोई उचित समाधा नहीं निकाला गया नहीं रोका गया तो तो यही बाते उन्होंने कि ही कि अभी इसके जो नए वैरियंट है उसको रोकने के लिए हम जो है उसका समाधा निकालने के लिए एक्सपर्ड क पूरे बिस्व में जो इसके विशेशक होंगे जो हेल्थ डिपार्टमेंट है और री कन्वेंशन होगा अर्थात की वो पुना उस पर जो है विचार भी मर्स किया जाएगा उस पर एक्सन लिया जाएगा आगे उन्होंने कहा कि मिस्टर टेटर्स ने कहा कि यह जो लोट रहे हैं धीरे धीरे और लोट चुके हैं तो यह जो है पूरे तरीके से जो कोविट-19 का इफेक्ट था ग्लोबल कम्यूटी को ले करके वो कहते हैं कि इसने केवल कोविट-19 जब तक आया एक डेड़ साल तक जितने भी दिन तक रहा इसने पूरा का पूरा अर्थ ब्यवस्था जो थी भारी नुकसान पहुझा है बहुत तरीके से इसने उसका बिनास कर दिया सेटर कर दिया पूरा बिखेर दिया पूरी की पूरी एकॉनमी को धस्त कर दिया और इसके बाद मिस इंफार्मेशन की वजह से जो है जो राजनीतिक बिभाजन होता है जैसे मिस इंफार्मेशन की इस देश में कुछ अलग तरीके से हो रहा है और गौर्मेंट जो है वो अलग कारे कर रही है गौर्मेंट उसको टेक अप नहीं कर पा रही है गौर्मेंट कुछ गलत प्रसारित कर रही है तो यह जो मिस अंडरिस्टेंडिंग होती है मिस इंफ में चले गए तो इसने जो है बहुत भयावा तरीके से पूरे वर्ड पर अपना इफेक्ट जो है वो डाला फिर ये पुलिटिकल फाल आउट करते हैं कि इतना तक ही नहीं इसने रुका कहने का मतलब है कि कोबिट-19 यहीं पर नहीं रुका इसका जो इफेक्ट था और भी डोनाल्ड टरम्प थे और उनका इड्मिनिस्टेशन था वो 2020 के इलेक्शन में इसी की वज़े से गलत बोलने की वज़े से जो है इसका जो है कोबिट-19 के जो उत्तरदाई तो था उसकी वज़े से बोलने की वज़े से वो चुनाव में हार गए और यह उन्हों ने कहा कि युनाइटेड इस्टेट ने पूरी दुनिया में जो है ऐसा कोई देश नहीं है जहां पर इससे ज़्यादा जो इफेक्ट हुआ है वो तो हुआ ही है लेकिन अमेरिका पूरी दुनिया में एक ऐसा देश है जिसने एक मिलियन से ज़्यादा लोगों लोग जो मारे गए है उनको देखा है और जो कुछ भी उन्होंने COVID-19 के भी से में लेकर के बोला था वही उत्तरदाइद तो बना इनका वही इनका जो है कारण बना जो है पैनाडेमिक मुख भूमी का इनको निभाया तो 2020 के चुनाव में जो डोनाल्ड टरंप के हार हुई यहां पर राइडर वही कैसे होगा अब देखिए दहिंदू की जो फ्रेंड से खुबसूरती होती है दहिंदू अगर आप रीड करते हो पहली चीज की यह समझ लेजिए कि दहिंदू जो घटनाएं वर्तमान में घटती हैं उसके पीछे से बैक्ग्राउंड वो उठा लेता है पीछे का एक्जाम को तो आपका जो है कहीं भी कोचिंग करने की जुरूत नहीं है मेंस में आपका खुद बखुद अंडरिस्टेंटिंग डिवलप हो जाएगी कैसे कोश्चिंस को करते हैं अब देखिए यहां तक जो यूनाइट जो डबलू यच्चो का ने यहां पर जो घोसडा की उसको इन्होंने मद्ध में बताया इसके पूर्व की स्थिती को डबलू यच्चो का जो कोरोना वायरस का जो इफेक्ट था वो बताया अर्थाट कोरोना वायरस को लेकर के उचिश रमाधान क्या है डबलू यच्चो ने क्या घोसडा की है इसकी अगर ब्याक्या आपको 250 को लेकर के डिवीजन कर सकते हो कि इसके कोविट-19 का एफेक्ट क्या था डबलू यच्चो ने घोसडा क्या कि अब इसका समाधान क्या है समाधान को आपको अंतमे कंक्लूजन के रूप में लिखा जाता है ना कि केवल ओ केवल यह प्राबलम है यह समाधान तो वो दिक्क के भी स्टेट्स हैं लेडर्स हैं उन पे आपस में नियोगेट करना होगा यानि वारता लाप होगा इस पैनेडेमिक ट्रेटी को लेकर के उसके समाधान को लेकर के कि हमारा जो फ्यूचर है हेल्थ खत्रा जो स्वास्थ खत्रा है उस पर हमारा जो खत्रा आ रहा है स्वास Technology Department होता है जो Health Department होता है जो इसको इसका पूरा का पूरा Mac Engine समझता है उसको ले करके हम बातचीत करेंगे वहां पर जो विचार बेमर्स किया जाएगा उसको रोकने का जितना समाधान हो सकता है वो किया जाएगा जितना उपाय हो सकता है वो सब किया जाएगा और एक उचित दिशा में हम लोग ले करके चलेंगे ताकि जो भविश में हमारा स्वास्ते के प्रतिक खत्रा उत्पन हो रहा है इसको ले करके इसके जो नए वेरियंट आ रहे हैं उसका सामना हम सरलता पूरवक्या आसानी से कर सकें तो फ्रेंड ये पूरा का पूरा कोविट 19 के उपर जो डबलू येचो की घोशडा थी जो डबलू येचो नो डिकलेयर किया था कि नए तरीके से हमको विचार बिमर्श करना होगा उसको नए बेरियंट को देखना होगा उसके मेकेंजम को समझना होगा भविश के खतरे के हमको जागरूख होना होगा ताकि हम आसानी से उसको फेसेस कर सकें पूरा का पूरा यह हमने आपको इसका कोस्चन्स बताया और उसको समाधान क्या है वो बताया इस पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं जो कोस्चन्स मैंने दिया हैं कि कोविड-19 को लेकर के आगामी क्या डबली एच्चो की घोसड़ाएं हैं और जो डबली एच्चो की घोसड़ाएं क्या वो उचित दिशा में हैं उससे विस्तु खत्रा कैसे निपट सकता है यहां से आप पूरा का पूरा शमाधान ले सकते होती है पूरा का पूरा आडगिल था फ्रेंड्स मिलते हैं कल के ल कोई प्रापिक नहीं समझ में आ रहा है या पूरे पढ़ाई में कोई प्रॉबलम אז दो आप कमें बहुन बाक्स में कर mention करके भिज और बता सकते हैं वहां यहां पर आपको उची समधान उसका दिया जाए इंधा काथ तो ही